नमस्कार वेब दुनिया नियूज में आपका स्वागत है और नज़र डालते हैं आज की प्रमुख खबरों पर मुस्लिम लॉब और मीटिंग से मोदी समर्थक सरेशवाला को भीजा बाहर जैपर में चल रहे हैं मुस्लिम पर्सनल लॉब बोट की बेठक में प्रधान मंतरी मोदी से नज़्दी की रखने वाले जफर सरेशवाला भी पहुचे थे सरेशवाला के बारे में कहा जाता है कि वे बोट तथा प्रधान मंतरी मोदी के वीज मुलाकात की कोशिश में लगे है लेकिन बोट की बेठक से उनने बाहर निकल दिया गया बैठक से बाहर आने के बाद जफर सरेशवाला ने कहा कि बोट ने अपना रवया नहीं बदला तो यहां अप रसंगिक होगा उन्होंने यह भी कहा कि मैं बैठक में शामिल होने नहीं गया था मुझे बोट के एक सदस्य ने बुलाया था जिनके बुलावे पर एक नीजी मुलाकात करने के लिए मैं वहाँ पहुचा था शिल्पा शेट्टी के खिलाफ केस दर्ज बॉलिवोड अभी नत्री शिल्पाशेटी की कमपणी के खिलाफ कोलकता की एक कमपणी ने शिकायत दर्श की है उन पर 9 करूड रुपे का निवेश करने के लिए कतलिक तोर पर फुसलाने को लेकर मिली शिकायत के आधार पर केस दर्श कर जाश शुरू की गई कॉलकता पुलिस में बताया कि यहां शेक्सपियर सरनी थाने में MK मीडिया प्राइवेट लिमीटेट के प्रतिनिधी देवाशिश गुहा की शिकायत के आधार पर मुंबई में बांदरा के एसेंशियल स्पोर्ट्स प्राइवेट लिमीटेट की शिल्पाशेटी वरिपू के खिलाफ मामला शुरू किया है भारतिय दन्सहिता की विभिन धाराओं के तहट मामला दर्श करने के बाद जाच की जा रही है MK मीडिया प्राइवेट लिमीटेट ने इस संबन्द में कलकत्ता उच्चनैले में दिवानी मुकदमा दायर कर रखा था पाक दूतावास ने दिया कश्मीरी अलगाव वादियों को न्योता भारत सरकार के विरोध करने के बावजूद दिल्ली में सोमवार को भारत स्थित पाकिस्तानी दूतावास ने पाकिस्तानी दिवस के मौके पर कश्मीर के कई अलगाव वादियों नेताओ को बुलावा पाकिस्तान के हाई कमिशनर अब्दुल बासित के बुलावे पर हुर्यत के कई बड़े नेता दिल्ली पहुच गए है सवाल ये उट्टा है कि जब पाकिस्तान सभी पक्षों से वार्ता करने की बात करता है तो फिर कश्मीर पंडितों से क्यों नहीं गार तलब है कि भाजपा ने मीरवाईस और बासित की मुलाकात का विरोध किया है भाजपा प्रवक्ता श्रिकान शर्मा ने कहा कि दोनों देशों की वार्ता में तीसरे के लिए कोई जगे नहीं ये द्वी पक्षिय वार्ता है